देखिए, Pawan singh यूं ही नहीं कहते हैं कि दोस्त हो तो दीपक जैसा हो। आपने देखा होगा Pawan singh कई मंचों पर खड़े होकर दीपक सिंह को दूर से मंच पर बुलाकर ये बताते हुए नजर आए हैं कि मैं एक टाइम पर खत्म हो चुका था, मेरा गाना गाने का मन नहीं होता था, मैं अपनी ज़िंदगी से परेशान हो चुका था। उस वक्त मुझे किसी ने हौसला दिया, किसी ने हिम्मत दिया, किसी ने संभाला, तो वो मेरा दोस्त था दीपक। और Pawan singh हर मन से दीपक सिंह से गले मिलते हैं और ये कहते हुए नजर आते थे कि दीपक ने मुझे जिस तरीके से संभाला है, अगर दीपक नहीं होता तो मैं टूट चुका होता। हालांकि उसके बाद ये पड़ाव भी देखने को आया कि दीपक सिंह और Pawan singh अलग हो गए और दीपक सिंह पर एक बड़ा आरोप लगा कि दीपक सिंह ने Pawan singh का चुनाव प्रचार के दौरान दो से तीन करोड़ रुपए का घोटाला किया, गबन किया, जिसका पता नहीं चल पाया। इसके अलावा कई लोगों ने कहा कि अगर दीपक सिंह ने घोटाला नहीं किया है तो वो हिसाब दे कि दो तीन करोड़ रुपए खर्च कहाँ हुए। उसके बाद से ही दीपक सिंह को Pawan singh के साथ कभी नहीं देखा गया। खबर ये भी आई कि दीपक सिंह जो हैं पूर्व मैनेजर कहलाने लगे और मैनेजर के पद पे कोई और आ गया है जिसका नाम है अमित सिंह और उनके बड़े भाई अभिषेक सिंह। ये दोनों मिलकर Pawan singh के मैनेजमेंट का काम देखने लगे। दीपक सिंह Pawan singh से दूर हो गए। उसके बाद Pawan singh कई इवेंट किए, कई जगहों पर गए, लेकिन साथ में कहीं दीपक सिंह नजर नहीं आए और ये सब कुछ उनका अमित सिंह देखने लगे। इसके बाद आपको बता दें कि दीपक सिंह ने जिस प्रकार से Pawan singh का साथ दिया है या जिस प्रकार से वो दे रहे हैं वो काबिल तारीफ है। और प-, Pawan singh और दीपक सिंह की दोस्ती की चर्चा हर जगह होनी चाहिए। इन दोनों की दोस्ती को मिसाल देना चाहिए कि इन दोनों ने जो किया वो काबिल तारीफ है। दरअसल दीपक सिंह का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेजी से वायरल हो रहा है। उस वायरल वीडियो में दीपक सिंह जो है वो पटना के सिनेपोलिस सिनेमा हॉल में नजर आ रहे हैं। उनके साथ महिला विकास मंच के वीना मानवी, उस उनके साथ की और जितनी महिलाएं हैं सब लोग हैं। इसके अलावा अनुपमा यादव जो भोजपुरी की कमाल की सिंगर हैं, हालांकि अनुपमा यादव ने सूर्यवंशम पहले देख लिया है, बावजूद इसके वो दीपक सिंह के साथ महिला विकास मंच की जितनी महिलाएं हैं उन सबके साथ सब लोग एक ग्रुप बनाकर पटना के सिनेपोलिस में Pawan singh की फिल्म सूर्यवंशम देखने जाते हैं। और खबर ये भी है कि सबकी टिकट Pawan singh के दोस्त दीपक सिंह ने कटाई है। अब आप समझिए कि कितनी बड़ी बात है कि एक तरफ जहां दीपक सिंह पर इतना बड़ा संगीन आरोप लगाया गया, दीपक सिंह को बदनाम करने की कोशिश गई, की गई, ये कहा गया कि दीपक सिंह ने घोटाला किया, पैसे लेकर भाग गए, तमाम तरीके के आरोप दीपक सिंह पर लगाए गए, लेकिन दीपक सिंह ने एक बार भी खुद को जस्टिफाई करना जरूरी नहीं समझा, लाइव आना जरूरी नहीं समझा, कोई मीडिया में बयानबाजी करना उचित नहीं समझा और ना ही Pawan singh ने अपने मुंह से कभी इस बात को कहा है कि दीपक ने उनको चीट किया, दीपक ने घोटाला किया, दीपक ने दो तीन करोड़ रुपए का गबन कर लिया। इस तरीके की कोई बयानबाजी Pawan singh ने अपनी तरफ से नहीं किया। बावजूद इसके यूट्यूब पर खूब चर्चा थी, पूरे सोशल मीडिया पर दीपक सिंह को लेकर कहा गया कि दीपक सिंह फ्रॉड हैं, Pawan singh को चीट किए, Pawan singh का विश्वासघात किए, लेकिन दीपक सिंह जो कर रहे हैं उसकी प्रशंसा जरूर होनी चाहिए। दीपक सिंह तमाम लोगों के टिकट कराकर सूर्यवंशम दिखाने सबको ले जाते हैं अपने खर्चे से, अपने पैसे से, और सूर्यवंशम देखने में अनुपमा यादव होती हैं, वीना मानवी होती हैं, उनके साथ की जो अन्य महिलाएं हैं वो सभी लोग पटना के सिनेपोलिस में Pawan singh की फिल्म सूर्यवंशम देखने पहुंचे थे।
ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेजी वायरल है। हालांकि इस वीडियो की क्या सच्चाई है इसकी पुष्टि हम नहीं करते हैं, वीडियो सही है या गलत है या एडिटेड है, लेकिन अगर ऐसा है, अगर दीपक सिंह ने सूर्यवंशम दिखाने सबको को वो लेकर पटना के सिनेपोलिस में पहुंचे हैं तो ये काबिल तारीफ है और ये इस बात का उदाहरण है कि रिश्ते में खटास कितनी भी आ जाए, लेकिन बात जब सहयोग करने की हो तो दिल खोल कर किया जाता है। बाकी आप दीपक सिंह के इस पहल पर क्या कहिएगा, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।